हाई अब्रिवन स्वागत एक नए वीडियो में दोस्तों आज किस वीडियो में हम सीखेंगे मूबाइल से एक प्रोफेशनल यूटूब थम्निल कैसे बनाए जाता है तो आईए देखते हैं इस वीडियो में यहां पर आपको चूज करना है इमेज साइज और इमेज साइज में यहां पर आपको कस्टम पर जाके इसका रेशियो फिक्स करना है और यहां पर आपको लेना है यूटूब थम्निल मैं फिलार यहां से सिलेक्ट करना है यूटूब थम्निल तो दोस्तों इस पर क्लिक करके यहाँ पर आपका जो background है, इस new text को यहाँ पर आपको इसको delete कर देना है simply उपर आपको बटन है delete करने को दोस्तों यहाँ पर आपको एक background export करना है, जिसका link मैं आपको description में देदूँगा, तो यहाँ से दोस्तों हम करते हैं background export export करने कबाद दोस्तों, यहाँ पर आपको इसको fix करना है, अच्छे से लवल जितना मैं इसको fix कर रहा हूं, आपको भी विआ इतना ही लेना है और यहाँ से आपको फिर इसको lock कर देना है दोस्तों जिससे यह, drag and drop नहों तो यहाँ पर मैं इसको log करते हूं लोग करने गवाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक और बैग्राउंड लेना है जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और यहां से हमें सेलेक्ट करता हूँ अपना दूसरा बैग्राउंड यह रहा इसको मैं यहां से पिक करता हूँ और यहां पर इंपोर्ट कर देता हूँ इंपोर्ट करने बाद दोस्तों इसको आपको यहां से ड्रैग और ड्रोप करके इसका साइज बढ़ा करना है और इसे फिक्स कर दिना है जैसे दोस्तों मैं यहां पर कर रहा हूँ आपको यहां पर ऐसी करना है और इसको फिक्स करने के बाद आपक तो यह रहा हुँ दोस्तों इसको मैं यहां पर import कर देता हूँ और इसको यहां से आपको drag and drop करके इसको यहां पर इक्तम fit बिटा देना है जिससे कि यह दिखने में एक्तम attractive लगे तो यहां पर मैंने से fix बिठा दिया है और इसके बाद हम इसको करें यहां से lock जिससे कि यह move इसके बाद दोस्तों यहां पर लिखते हैं अपना text जो भी आपको thumbnail में लिखना है तो यहां से आप text पर जाके यहां पर आपको thumbnail के बारे में जो भी कुछ लिखना है तो यहां पर हम लिखेंगे तो मैं यहां पर लिख रहा हूँ 5 5 तो इसके बाद दोस्तों इसको लिखक आपना अगला टेक्स्ट तो यहां पर टेक्स्ट में जाके मैं लिखने वाला हूं दूसरा टेक्स्ट मिनट में और लिखने के बाद इस पर करेंगे और फिर से दोस्तों इसका यहां से आप दोस्तों यहाँ पर मैं इसका font select करता हूँ और font में जाके आपको कोई भी font आप चूस कर सकते हो जो आपको अच्छा लगे तो यहाँ से मैं इसका लेता हूँ एक font और इससे select करने के बाद यहाँ से यह हो गया select और इसका करेंगे यहां से थोड़ा सा size बड़ा और इसको मैं यहाँ पर fit कर देता हूँ दोस्तों आपको भी ऐसी अपने thumbnail बनाना है जैसे मैं कर रहा हूं step by step मैं आप में पर समझा रहा हूं तो आपको भी यही follow करना है color आप कुछ भी ले सकते हो font आप कुछ भी ले सकते हैं अपने मन मर्दी से जो आपको अच्छा लगता हो आप यहाँ पर पिक कर सकते हो जरूद नहीं कि आपको यही color लेना यही से बीजिवल हो जाए इसके बाद दोस्तों यहां से इसका font चेंज करेंगे font यहां से में लेता हूं अपना वही font जो मैंने पिछले letters में दिया यहां पर यहां पर यहां पर देख सकते हो मेरा YouTube और दोनों मैंने यहां पर select करके adjust करके रख दिया है जो देखने में कफ़ी अट्रेक्टिक लब रहा है अब यहां पर इंपोर्ट करेंगे हम एक YouTube का option दिख रहा है यहां से आपको जाना है अपनी gallery में और यहां से आपको अपनी photo बैग्राउंड में यहां पर इसको अच्छे से फिक्स करना है आपको जितने आपका रिशो तो यहां पर आपको इसको अपने फोंट और अपने जो अपने थमनेल बना है उसके हिसाब से यहां पर आपको इसको फिक्स करना है तो चले में से आपको पहले फिक्स कर देता हूं तो गाइस थमनेल हमारा यहां पर तयार हूँ चुका है आप देख सकते हो देखने में काफ़ी अच्छा और अट्राटिक लग रहा है और इस वीडियो में ने जितने भी एकुपमेंट यूज के जितने बैग्राउंड यूज के सबका लिंक में डेस्क्रेप्शन में टो